Heer Khan की वायरल वीडियोस आप देख रहे होंगे, आप देख चुके होंगे, बहुत गुस्सा आया होगा। उनके अलावा जो Islam को फॉलो करते हैं उनके अलावा बाकी सबको गुस्सा आया होगा, चाहे जो कांग्रेसी या फिर जिस पार्टी से संबंधित हों, कोई हिंदू है तो उसे गुस्सा आया होगा, ये बहुत जायज़ सी बात।
हिंदू भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
इस वीडियो को बनाने का मेरा दो ही पर्पस था। पहला पर्पस ये था कि उसको अरेस्ट कर लिया गया है और अपने किसी रिलेटिव के घर में वो छुपी हुई थी, पाई गई, अरेस्ट कर लिया गया है। और ये मेरी कोई अपनी मनगढ़ंत रिपोर्ट नहीं है, आप ओप इंडिया की रिपोर्ट देख सकते हैं। पहली चीज़। दूसरी चीज़ तो ये कि जो भी इसकी वीडियो थी, जितने भी इसके समर्थक हैं, जितने भी anti hindu लोग हैं, जितने लोगों को इसकी वीडियो देख के तसल्ली मिली होगी कि आ किसी ने दहाड़ा, किसी ने गाली दी हिंदू देवी देवताओं को, जैसे आज तक तो हो ही नहीं रहा था। मैं वैसे वो वीडियो चलाने वाला नहीं हूँ क्योंकि कोई भी बेयर नहीं कर सकता और शायद उस चक्कर में मेरे भी चैनल का ये वीडियो हट जाए, तो इतनी गालियाँ थी उसमें। और मेरे अंदर भी इतनी मतलब शर्म है कि मैं बार बार वही क्लिप ना देखूँ। मेरे पास उसके लिए बहुत प्यारा सा आंसर है, वो भी उसी के जैसे लोगों के मुंह से, और वो आंसर ये है, और मैं इससे 110% सहमत हूँ कि अगर ऐसा ना होता, अगर आ, आपकी किताब में ऐसा ना लिखा होता कि अपने अलावा किसी भी और मजहब को मानने वाले के साथ ऐसा करो, किसी भी मूर्ति पूजक मूर्ति पूजक की मूर्तियाँ तोड़ो या फिर मुशरिक या काफिर को मार दो,
And this is Islam. And the biggest sin in Islam is shirk, is associating partners with Allah subhanahu wa ta'ala. Even if a non-Muslim living in a Muslim country bequeaths that let my wealth be used for the building of a temple or a building of a church, it should not be followed. And this is unanimous amongst all the fuqahas. Even you cannot use the non-Muslims' money to build a temple in a Muslim land.
अगर आप 99% में मुसलमान होती, 1% रह गया होता तो शायद आप इतना गंदा ना कहती, आप 100% हैं, ये आपने प्रूफ कर दिया। और किसी को लगे कि मैं इतने कॉन्फिडेंस से कैसे कह रहा हूँ, तो नीरज अत्री जी की आ, सारी वीडियोस सीक्वेंस में उनके पहले चैनल पे जाइए और उन्होंने सीक्वेंस में पूरा बनाया हुआ है, आप देखिए, आप समझ जाएंगे कि Islam अन्य धर्मों के लिए, वो धर्म नहीं है, वो एक मज़हब है, अन्य धर्मों के लिए कैसी घृणा रखता है, कैसा भेदभाव रखता है और धर्म छोड़ो, वो इंसानियत के ही खिलाफ है। तो heer khan जैसे लोगों के लिए मैं बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि तुम जैसे लोगों को मैं गाली दे के अपने शब्द गंदे नहीं कर सकता। गुस्सा बहुत आ रहा था, लेकिन मैं भी वही गलती कर देता ना, मैं भी वही तुमको गाली दे देता, तुम्हारे अल्लाह को, तुम्हारे मोहम्मद को, तो क्या फ़र्क रह जाता। शायद पुलिस मुझे भी उठा ले जाती, क्योंकि हमारे यहाँ कानून है भाई, किसी दूसरे के सेंटिमेंट्स को इस तरीके से हर्ट नहीं करना है। टू नाइन्टी फाइव ए लग जाता, जिस धारा में तुमको उठाया गया उस धारा में मुझे भी उठा लिया जाता। तो मेरे तुम्हारे में मैं, मैं कोई दूसरा क्राइम नहीं कर रहा ना एक क्राइम को जस्टिफाई करने के लिए, और अपना गुस्सा उतारने के लिए मैं तुम्हारी जान तो नहीं ले सकता जैसा तुम लोग करते हो। अगर यही हिंदू ने मोहम्मद साहब को, अल्लाह को कुछ बोल दिया होता, सेम लाइनों का प्रयोग किया होता इनकी महिलाओं के लिए जो मोहम्मद साहब की बीवियां थी वगैरह वगैरह, तो शायद अभी तक वो शहर जल रहा होता। इस बात पे आप सोच के देखिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, in the scammers, hitting the licks in the bando.
Hindu भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो share करो, दबा के शेयर करो।
Legacies, family, wait and see, look like a panda.